RCM The Dream World, transforming lives, transforming India, where dreams come true. Come join with us.
ले रहे हैं, तो क्या वो आहार मेरे लिए स्वास्थ्यवर्धक है और जीने के लिए इतना ही काफी है? तो दोस्तों, मैं ब-, यहाँ बताना चाहूंगा कि मुझे स्वस्थ जीवन, सुखमय जीवन जीना है तो सत्तर प्रतिशत हमें न्यूट्रिशन की जरूरत होती है और तीस प्रतिशत हमें व्यायाम की जरूरत होती है। कुछ साथी लोग अगर रोगी हो जाते हैं तो एक्सरसाइज पे काम करते हैं, बट सत्तर प्रतिशत तो हमें न्यूट्रिशन की ही जरूरत है। अगर ये न्यूट्रिशन हमें संपूर्ण आहार से मिलता है तो हमारा जीवन निरोगी रहता है। लेकिन प्रश्न उठता है कि मैं जो घर में खाता हूं वो भोजन या तो पकाया हुआ होता है या आज के डेट का नया चलन, नए तरीका से बनाया गया भोजन ही हम लोग आज कल ले रहे हैं। लेकिन ये जो भोजन घर में हमारा आ रहा है दोस्तों बनाने के लिए, या तो सब्जी आ रहा है या अनाज आ रहा है, दोनों की बात मैं करना चाहता हूं कि अनाज जो मेरे घर में आ रहा है आज के डेट में जो उपजाया जा रहा है जहां से, वहीं से देखते हैं कि कॉस्मेटिक, यूरिया, कीटनाशक दवा का उपयोग भरपूर किया जाता है अत्यधिक उत्पादन के लिए। तो क्या हमारा न्यूट्रिशन जो चाहिए उस अनाज से हमें मिल रहा है? सब्जी अगर घर में आ रही है तो सब्जी का उत्पादन जहां पे हो रहा है, क्या उस सब्जी जो मेरे घर में आ रहा है उससे हमें भरपूर न्यूट्रिशन मिल रहा है? अगर मिल नहीं रहा है तो क्या हो रहा है? दोस्तों, यहाँ समझने की बात है कि ये न्यूट्रिशन जितना मिलना चाहिए हमारे शरीर को, वो प्रॉपरली नष्ट हुआ मेरे घर में आता है, हानिकारक मेरे घर में आता है। घर में आने के बाद भी हम उस सब्जी को ही बात करें जो हमारे घर में पकाया जा रहा है, जो तरीका है, हमारा इंडियन कल्चर है उस सब्जी को बनाने के लिए, कि हम लोग उसका प्रोसेसिंग इतना अधिक करते हैं, हीटिंग प्रोसेस पे उसका उपयोग करने से पहले हीट करके बनाते हैं। तो दोस्तों, अगर कुछ पोषक तत्व है भी उस सब्जी में तो प्रॉपरली वो नष्ट हो जाता है।
या अगर उसको बनाने से पहले हम लोग देखते हैं कुछ सब्जियां को हम लोग उबाल भी देते हैं। अब उबालने पे होता क्या है कि प्रॉपरली उसका जो पोषक तत्व है, पोषण जो है, वो प्रॉपर सब पानी में चला जाता है और पानी को हम लोग नाली में या गड्ढे में कहीं ना कहीं उसको फेंक देते हैं। तो हमको उस भोजन से न्यूट्रिशन मिला कहाँ, पोषक तत्व हमको मिला कहाँ? लेकिन स्वस्थ जीवन के लिए हमको चाहिए सत्तर प्रतिशत पोषण। अब वो खाए मिला नहीं। अनाज के रूप में हम लोग ज्यादातर इंडियन जो है चावल का उपयोग करते हैं, लेकिन चावल भी आज के डेट में ऐसा चावल हम लोग उपयोग कर रहे हैं जिसे व्हाइट राइस, उजला चावल ही हम लोग मैक्सिमम खाते हैं। तो क्या उजला चावल हमें पोषण दे रहा है, ये समझने की जरूरत है। लेकिन जहां तक मैं पढ़ा हूं, जानता हूं कि उजला चावल हमें सिर्फ फैट या कार्बोहाइड्रेट अधिक से अधिक दे सकता है, लेकिन सत्तर प्रतिशत पोषक पोषण वो नहीं हमें दे सकता है। अब उसके लिए चाहिए ब्राउन राइस, जो कि सर्वोत्तम होता है, नहीं हम ले पाते हैं। रोटी अगर खा रहे हैं तो रोटी बनना है गेहूं से। अब गेहूं <clears throat> जहां उत्पादन हो रहा है, उत्पादन के समय में ही इतना यूरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है कि वो हानिकारक ऑलरेडी वहीं से है। उसके बाद उपज होकर के मेरे पास आया भी, तो हम लोग क्या करते हैं कि प्रॉपरली उस गेहूं को मिल में ले जाते हैं, मिल में ले जाते हैं और वहां पे टेम्परेचर 140 से 50 डिग्री उस मिल की होती है, हीटिंग प्रोसेस पे उसका मिलिंग होता है और उस गेहूं में जो पोषण के रूप में एक फाइबर पोषक तत्व होता है जो प्रॉपरली आपका वो भी नष्ट हो जाता है। और ये फाइबर नष्ट होना के मतलब कि हमारा पोषण उससे वहां से भी नहीं मिला। ये तीन मुख्य भोजन हमारे इंडियन कल्चर का है, चावल, रोटी और सब्जी। अब ये तीनों प्रॉपरली मैं देखा, समझा, तो हमें पोषण जितना मिलना चाहिए, सत्तर प्रतिशत की बात करते हैं, वो हमें मिल ही नहीं रहा है। और कैसे उम्मीद हम रख सकते हैं कि हम स्वस्थ रहें, ये भी बड़ी बात है। एक बार मैं पढ़ रहा था कहीं पे, तो मैं ये देखा वहां आश्चर्यजनक चीज कि सबसे लंबी उम्र जो होती है जापान कंट्री के लोगों की होती है। आज भी एवरेज एज वहां पे 90 प्लस एवरेज वहां के लोगों का है। तो उसके बारे में जानने का प्रयास किया, समझने का प्रयास किया, तो जो मैं अभी बताया वहां पे जो लोग होते हैं जीने के लिए सत्तर प्रतिशत पोषण की जो बात आती है, बता रहा हूं, तो मैक्सिमम वो लोग भोजन के रूप में जो भी खाना खाते हैं लोग, तो हीटिंग प्रोसेस पे ज्यादा वो भोजन उनका गया हुआ नहीं रहता है, तो उनसे भी पोषण भरपूर मिलते रहता है। लेकिन इसके अलावे बहुत सारे भोजन हमारे शरीर को ऐसा चाहिए, ऐसा पोषण चाहिए, ऐसा सप्लीमेंट चाहिए हमारे शरीर को, जो कि भोजन के रूप से मिल भी नहीं सकता है, मिलता भी नहीं है। जिसमें से एक आज मैं बात करूंगा प्रोडक्ट की, वो पोषक तत्व का ही नाम है जिसे DHA के नाम से हम लोग जानते हैं। अभी एक ऐसा ये पोषक तत्व है जो कि हमें भोजन से न के बराबर वो मिलता है। ऐसा भोजन पृथ्वी पे बहुत खास ऐसा नहीं है जो कि हमें DHA दे सकता है। अब ये DHA जो है मिलेगा कहाँ से? सबसे पहली बात तो ये है कि मिलता कहाँ है, कहाँ से हम इसे प्राप्त कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा पोषक तत्व है जो कि समुद्र के बहुत गहरे जमीन पे ये एक पौधा होता है जिसे अलगीन के नाम से हम जानते हैं, या समुद्री पौधे में भरपूर ये आपका DHA मिलता है, वहां से लिया जा सकता है। लेकिन ये संभव हम लोग के लिए हो ही नहीं पाता है कि उस पौधे को हम ला करके भोजन के रूप में उपयोग करें। ये मिलना है तो हमको सप्लीमेंट के रूप में ही अगर कहीं से उपलब्ध हो जाए तो वहां से मिलना है। अब ये DHA आखिर है क्या, ये समझने की भी जरूरत हम लोग की है। ये DHA एक ऐसा पोषक तत्व है दोस्तों, ये हमारे शरीर का कह सकते हैं कि ऐसा पोषक तत्व है कि अगर ये हमारे शरीर में कम जो ही होता है या ना रहे तो हमारा दिमाग डिस्टर्ब हो सकता है, मेरी आंखें अंधी हो सकती है, मेरा हार्ट फेलुअर हो सकता है, जितना शरीर का ज्वाइंट है वो सारा डैमेज हो सकता है। मतलब ये इतना इंपॉर्टेंट इस DHA का है हमारे शरीर के लिए कि अगर कहीं भी नष्ट होता है तो ऐसा ऐसा रोग आपके पास आता है जो कि आंख ही नहीं दिमाग को भी डिस्टर्ब करता है, आंख ही नहीं आपको हार्ट को डिस्टर्ब करता है।
प्रॉपरली इसको जानने की जरूरत है कि हमारा डिस्टर्ब आखिर होता है अगर DHA की वजह से, तो DHA आखिर मेरे दिमाग में पाया जाता है तभी तो डिस्टर्ब हो रहा है, आंखों में पाया जाता है तो ही डिस्टर्ब हो रहा है, हार्ट में पाया जाता है तो ही डिस्टर्ब होता है। तो ये समझिए दोस्तों, या इसे आप याद रखें कि मेरा जो दिमाग है वो 97% हमारा DHA का ही बना हुआ है। अगर DHA हमारे दिमाग में ना हो, कम जाता है, आप देखते होंगे कि बहुत सारे लोग का एज 40-50 क्रॉस करता है, भूलने की बीमारी से स्टार्ट हो जाता है उनका। और ये भूलने की बीमारी तभी शुरू होती है दोस्तों जब ये DHA का लॉस हमारे दिमाग से होना शुरू हो जाता है। तो क्विक वहां पे समझने की जरूरत है कि मेरा DHA लॉस होना शुरू हो गया, मुझे DHA की आवश्यकता है। इसे अगर है जी कि लिया जाए तो उस एज के बाद ये हमारा DHA जो लॉस होना शुरू होता है वो आपका है जी कि भरपूर आपको है जी कि फिर दिमाग में आ जाता है और वो बीमारी आपका ठीक भी हो सकती है। और ये DHA ही है जो कि हमारे दिमाग का विकास करता है, दिमाग को सक्रिय रखता है और दिमाग का रख रखाव करता है। ये तीनों चीज का काम यही DHA ही करता है हमारे दिमाग को। दिमाग का विकास भी करता है, दिमाग को सक्रिय रखता है और दिमाग की रख रखाव भी करता है। तीनों वर्ग की DHA ही हमारे दिमाग का करता है। अब ये आखिर कैसे है जी कि डेवलप होता है, इसको समझने की बात है। बहुत सारे लोग इसे सिर्फ दिमाग से ही जोड़ के रखते हैं कि ये दिमाग का, जब हम लोग सेलिंग टिप्स में जाते हैं, सेल करने के लिए जाते हैं, तो हम लोग सिर्फ इतना ही तक जानते हैं। लेकिन इस प्रोडक्ट के बारे में दोस्तों मैं ये बताना चाहूंगा, ये ऐसा एक प्रोडक्ट है जिसे हम कहते हैं कि जीवन के साथ तो ये प्रोडक्ट लेना ही है। जीवन अभी आया नहीं है पृथ्वी पे, उसके पहले का ये प्रोडक्ट है। गर्भवती महिला जो कि प्रेग्नेंट हुई नहीं, प्रेग्नेंट होने के लिए तैयारी कर रहे हैं, जुड़वा साथी पति पत्नी अगर सोच रहे हैं कि नहीं हमें बच्चे की आवश्यकता है, तो प्लानिंग से ही प्रोडक्ट लेने की आवश्यकता होती है। इतना है कि जीवन के लिए हमारे जरूरी प्रोडक्ट है। प्लानिंग कर रहे हैं DHA पति पत्नी दोनों वहीं से लेना स्टार्ट कर दें। अगर नहीं मालूम है इस प्रोडक्ट के बारे में, प्रेग्नेंट हो गई पत्नी तो बच्चा पेट में आ गया, जानकारी हुई, बस इसे लेना शुरू कर देना है। इसलिए लेना शुरू करना है, यहाँ समझने की जरूरत है कि चूंकि ये DHA जो है ब्रेन की बात मैं कर रहा हूं, तो वो बच्चा जो पेट में है दोस्तों, माँ के गर्भ में है, तो माँ के गर्भ में ही उस बच्चे का जो दिमाग का विकास होगा सत्तर प्रतिशत वो गर्भ में ही होना है। और सत्तर प्रतिशत जब गर्भ में होना है उस बच्चे के दिमाग का विकास, वो गर्भवती महिला को DHA अगर न दिया जाए, जो कि भोजन के रूप में, आहार के रूप में उस महिला को भरपूर नहीं मिल पाता है, तो जनरली देखा जाता है कि उस बच्चे का विकास भी, मानसिक विकास नहीं हो पाता है। तो सत्तर प्रतिशत उसका दिमाग का विकास हो, उसके लिए प्रेग्नेंट आप हो गई हैं तो DHA उस माँ को अत्यंत आवश्यकता के रूप में समझते हुए उस माँ को देना है, ताकि उस माँ का भी जो दिमाग है, होता क्या है कि अगर आप नहीं लेते हैं तो ये जो बच्चा पेट में है, अगर उसको DHA सत्तर प्रतिशत डेवलप करने के लिए दिमाग को चाहिए DHA नहीं भरपूर मिल पाता है अगर, तो बच्चा क्या करता है कि अपने प्लेसेंटा जो माँ का जुड़ा हुआ रहता है, वो बच्चा जो है उस माँ के दिमाग से चुरा लेता है। जब माँ के दिमाग से चुरा लेता है तो जनरली आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पे कि वो जो माँ का जब गर्भ से बच्चा निकल जाता है तो वो माँ का क्या स्थिति होती है कि चार पांच महीना बाद, क्योंकि वो बच्चा का जो माँ है, गर्भ में था बच्चा, उसकी माँ जो थी, उसके दिमाग से वो चुरा लिया है DHA. अब वो माँ को होगा क्या कि उस माँ को भूलने की बीमारी होनी शुरू हो जाती है। अब वो माँ को है कि DHA का लॉस ज्यादा हो चुका। अब उस स्थिति में होता क्या है कि उस तरह का बच्चा का भी मानसिक विकास भरपूर नहीं हो पाया और उस माँ का जो था भी DHA वो भी नष्ट हो गया उस बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट में, तो माँ में भी वो रोग उसकी कमी से जो होना है, दिमागी रोग होना शुरू हो जाती है। तो जिसे अब उस माँ का है कि कई तरह का रोग, जैसे माइग्रेन का रोग हो जाता है, भूलने की रोग हो जाती है, सर में दर्द होना शुरू हो जाता है। अब वो माँ भी परेशान होना शुरू हो जाती है।
तो इसलिए DHA का इंपॉर्टेंस जब माँ प्लान करे, माँ बाप कि हमें चाहिए बच्चा, तो उसी समय से आज के डेट में यूज करने की जरूरत है हमारे DHA। अब वो बच्चा आ ही गया पृथ्वी पे, तब यहाँ भी समझने की जरूरत है दोस्तों कि सत्तर प्रतिशत तो उसका विकास हुआ माँ के गर्भ में, बट अभी हंड्रेड परसेंट दिमाग उसका डेवलप होना है। तो दोस्तों यहाँ भी समझने की जरूरत है कि बच्चा आ गया तो ये दो साल के एज तक पंद्रह परसेंट और उसका दिमाग का डेवलपमेंट होना है। अब उस समय भी हमें पोषक तत्व की जरूरत उस बच्चे को होगी। क्योंकि मैंने कहा कि हमारे इंडियन कल्चर में जो खाने पीने का जो तरीका है, आहार का तरीका है, पोषण तत्व सत्तर प्रतिशत हमें किसी को ही, किसी को मिल ही नहीं रहा है। और वो बच्चा आ ही गया, अब उसको है कि DHA पंद्रह प्रतिशत है कि और डेवलपमेंट के लिए चाहिए। अब वो तो बच्चा माँ का दूध ही पी रहा है, अब दूध पी रहा है तो अब जब DHA का कमी उसकी माँ में ही है तब वो पंद्रह प्रतिशत का विकास भी और अच्छे से वहां पे भी नहीं होगा, तो वहां भी उस बच्चे को DHA देने की जरूरत है। अब दो साल तक हो गया तो पंद्रह प्रतिशत और डेवलप हो ही गया मान लिया जाए, लेकिन अभी हुआ सत्तर पंद्रह पचासी परसेंट, अभी और पंद्रह प्रतिशत दिमाग डेवलपमेंट के लिए उस बच्चे को चाहिए। तो दो साल से लेकर के छह साल तक और ये पंद्रह प्रतिशत का दिमाग का विकास उस बच्चे का होना है, तो उस समय भी उसको DHA की जरूरत है। अब वो DHA की जरूरत है तो वहां भी उसे DHA चाहिए उसकी पूर्ति के लिए। इस प्रकार से कि गर्भ में वो बच्चा आया से लेकर के छह साल तक प्रॉपरली आपका हंड्रेड परसेंट उस बच्चे की दिमाग का विकास होना है। लेकिन लोग इस प्रोडक्ट का सेवन इसलिए नहीं करते कि ये DHA तो गॉड गिफ्टेड है। कुछ लोग कहते हैं ये गॉड गिफ्टेड है, भगवान का दिया हुआ दिमाग है। बच्चा अगर पैदा हुआ तो आप देखते होंगे कि ये बच्चा, कुछ बच्चा जो है अपोषित पैदा होता है, पोषण भरपूर उसमें होता ही नहीं है, कमजोर वो दिखता है, शारीरिक रूप से भी कमजोर दिखता है, दिमाग के से भी कमजोर वो दिखता है। तो प्रॉपर यहाँ समझने की जरूरत है हम लोगों दोस्तों कि उस बच्चे को जो है DHA भरपूर मिला ही नहीं। ये रहा दिमाग की बात। इस प्रकार से हंड्रेड परसेंट जो है हम लोग के दिमाग में आता है। मैंने एक बात और कहा अभी थोड़ा देर पहले कि ये जो DHA है ये 97 परसेंट आपका दिमाग में होता है। तो दोस्तों ये भी याद रखने की जरूरत है कि ये DHA हमारी आंखों में भी 60 प्रतिशत होता है।
इसका भी हमें आंख की जरूरत है, साठ प्रतिशत आंखों को चाहिए। कुछ लोग देखते होंगे कि समय अभी बच्चा हुआ ही नहीं, छह साल सात साल का हुआ ही नहीं, चश्मा चढ़ जाता है। चश्मा ऐसे ही नहीं चढ़ा है दोस्तों, यहाँ भी समझने की जरूरत है कि उस बच्चे का प्रॉपरली पोषण के रूप में DHA साठ प्रतिशत उसकी आंखों को चाहिए था, उसे मिला नहीं और उसकी रोशनी है जो कि उसके वजह से कम हो रही है, तो प्रॉपरली आंख की भी जरूरत है। तीसरा एक जगह है जिसे हम हार्ट के रूप में जानते हैं, हार्ट को भी चाहिए DHA. वो DHA वहां पे फोर्टी परसेंट की आवश्यकता होती है। लोग देखते हैं कि आज के डेट में वो DHA के जगह पे हार्ट जो है प्रॉपरली फैट, कार्बोहाइड्रेट भरपूर हमारे भोजन से मिलता है और हार्ट पे प्रॉपरली फैट और कार्बोहाइड्रेट और तैलीय पदार्थ जो हम खाते हैं, कोलेस्ट्रॉल भरपूर हार्ट पे जमा हो जाता है। ब्लॉकेज का केस जबरदस्त, हार्ट अटैक का केस बहुत ज्यादा। तो वहां पे भी आपका अगर DHA ये प्रॉपरली कवर जो फैट की बात कर रहे हैं, हार्ट क्यों कर लेता है? क्योंकि ये DHA का भी अभाव वहां पे हो जाता है, जिसके वजह से हमारा हार्ट जो है DHA हटा वहां से और फैट अपना जगह बना लेता है और हम ब्लॉकेज के शिकार होते हैं। तो ये ऐसा प्रोडक्ट जो कि जिसे आप कह सकते हैं कि हमारे शरीर के लिए, दिमाग के लिए जरूरत, आंख के जरूरत, हार्ट के लिए जरूरत। यही नहीं, आप जितना भी ज्वाइंट है आपका शरीर में दोस्तों, सारे ज्वाइंट पे आपका क्या हो रहा है कि जो हम गलत खान पान कर रहे हैं, सारे ज्वाइंट पे आपका एसिड जबरदस्त जगह बना लेता है और आपका वहां पे लोग क्या कहते हैं कि ग्रीसे सूख गया है। ये ग्रीस नहीं है और इस प्रकार का ये DHA ही है जो कि आपका प्रॉपरली शरीर को जरूरत होती है, इसे सेलेनियम फ्लूइड के नाम से भी हम जानते हैं। और ये DHA है बेसिक मॉलिक्यूल है जो कि आपका भेज ओमेगा के रूप में आप जानते होंगे दोस्तों। भेज ओमेगा का ये बेसिक मॉलिक्यूल है और आपकी कंपनी ये जो DHA है, ये DHA अगर कुछ साथी नहीं देखे होंगे इस DHA तो ये देख लें। ये ऐसा न्यूट्रिशन प्रोडक्ट आपके बीच में है, आपकी कंपनी के बीच में है, जिसकी एक खासियत और मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं, बताना चाह रहा हूं कि ये सॉफ्ट कैप्सूल के रूप में हमारे पास उपलब्ध होता है। और ये सॉफ्ट कैप्सूल वैसा कैप्सूल जो कि वेजिटेरियन है, शाकाहारी है, जो लोग शाकाहारी नहीं है उनके लिए भी कारगर है और जो शाकाहारी है उनके लिए भी कारगर है। बहुत सारे लोग शाकाहार इस्तेमाल नहीं कर, मांसाहारी होते हैं, उन लोग के लिए अलग अलग कंपनियां क्या करती है कि किसी भी कंपनी के पास अगर प्रोडक्ट है भी तो वो शाकाहारी है ही नहीं। इसका जो कैप होता है, लोग जानते ही नहीं है कि किसी भी प्रोडक्ट जो एलोपैथ में बना हुआ होता है कैप्सूल फॉर्म में, उसका जो कैप होता है वो है जी कि नॉन वेज होता है। आपके यहाँ कंपनी पूरी तरह से शाकाहारी के रूप में वेजिटेबल ऑयल से बनाया हुआ इसका प्रॉपर कैप भी है और हंड्रेड परसेंट शाकाहारी प्रोडक्ट आपके बीच में ये बनाया गया है। अमूमन ऐसे तो DHA समुद्री मछली से भी बहुत सारी कंपनियां बना ले रही है DHA, क्योंकि वो समुद्री मछली जो है वही पौधा को इस्तेमाल करती है जिसे हम अलगीन पौधा के रूप में जानते हैं, समुद्र के नीचे होता है। आपकी एकमात्र कंपनी ये समुद्री मछली से आपका ये एक्सट्रैक्ट नहीं तैयार की है, सप्लीमेंट तैयार नहीं की है। क्योंकि होता है क्या, बहुत सारे लोग शाकाहारी होते हैं, वो समुद्री मछली खाना पसंद करते नहीं है, तो समुद्री मछली का बनाया हुआ जो DHA है उसे खाना वो पसंद करते नहीं है। नतीजा होता क्या है कि उन्हें हमारी सप्लीमेंट जो कि शुद्ध शाकाहारी, क्योंकि इसका जो बनाने का तरीका आपकी कंपनी का है वो समुद्री मछली से ना निकाल करके वो समुद्री मछली जिस पौधे को खाती है उस पौधे से ही प्रॉपरली आपको है जी कि ये है जी कि ये बनाई गई है इस सप्लीमेंट को। तो ये शाकाहारी लोगों के लिए भी सर्वोत्तम है, मांसाहारी लोगों के लिए भी सर्वोत्तम है, इसे लेना चाहिए। जिनका भी एज पचास से ऊपर हुआ, भूलने की बीमारी शुरू हो गई, उन्हें तो तुरंत लेने की जरूरत है, लेना चाहिए। और मैंने बताया कि इसे जरूरत किसकी है, अगर गर्भ में वो बच्चा आ गया वहीं से इसकी जरूरत है। अब ये किसको कब कितना लेना है ये जानने की जरूरत है। जैसे ही गर्भ में आया बच्चा, उस माँ को 400 mg ये DHA की जरूरत है।
200 mg दिन में, 200 mg रात में। प्रॉपरली अगर वो महिला लेती है, गर्भवती महिला, जो बच्चा होगा प्रॉपरली एकदम 100% आपका दिमागी रूप से परिपूर्ण होगा, संपूर्ण होगा। और वो महिला भी बच्चा पैदा होने के बाद जो उनको रोग होना है उससे भी बचेगी। और बच्चा सही समय पे, सही टाइम पे वो बच्चा पैदा होगा। आप या हम लोग देखते भी हैं कि बहुत सारी महिला जो है समय से पहले 7 महीने पे ही बच्चा हो जाता है। बहुत सारी महिला देखते हो कि आपका मिसकैरेज हो गया। वजह यही है दोस्तों, DHA, और कोई वजह नहीं है। और वो बच्चा आ ही गया पृथ्वी पे, अब उसे जरूरत है DHA की, तो वो दूध से तो मिल नहीं रहा है माँ को, तो आपकी कंपनी ने एक प्रोडक्ट उस बच्चे के लिए स्पेशल DHA Twist के रूप में उपलब्ध है। अब वो बच्चा पैदा हो गया तो 2 साल के तक उसको 15% चाहिए, तो ये Twist एक टैबलेट उसे दूध में मिला करके दीजिए। माने 2 साल के एज तक उसको 50 mg चाहिए, ये क्योंकि 15% और डेवलप होना है। अब 2 साल तक 50 mg उसे मिला, उसके बाद जो है 6 साल के एज तक, 6 साल के एज तक चाहिए इसको। अब उसको उस समय 100 mg चाहिए, तो दोनों टाइम चाहिए उसको, उसको देना होगा इस Twist को। 6 साल के बाद 12 साल के एज तक आप इसे है जी कि 4 टैबलेट दे सकते हैं उस बच्चे को 12 साल के एज तक। लेकिन उसके लिए भी आपका DHA के रूप में आपके यहाँ किट्स के रूप में उस बच्चे के लिए 2 साल से 12 साल के बीच में वो भी उपलब्ध आपके साथ है, तो किट्स से भी उसका DHA का भरपाई कर सकते हैं। अब ये फेज आप कह सकते हैं कि बच्चा गर्भ से आ, में आया से लेकर के अंतिम एज तक 50 साल से ऊपर अगर कोई है या 18 साल से ऊपर कोई है, तो ये DHA 200 सबके लिए आवश्यकता की चीज है। जिनको भी दिमाग का रोग हुआ वो भी लें, जिनको आंख का रोग हो गया वो भी लें, जिनको बीपी का केस आ गया वो भी लें, जिनको कोलेस्ट्रॉल का रोग आ गया वो भी लें, जॉइंट का प्रॉब्लम आ गया वो भी लें। मतलब अपने आप में संपूर्ण आहार जिसे हमें लेने की आवश्यकता है दोस्तों। और इसे अगर रेगुलर ले रहे हैं तो प्रॉपरली, अभी कुछ लोग पिछले क्वेश्चन में सप्ताह में लोग बताए कि जैसे सर आप पहले चश्मा पहनते थे, आज चश्मा नहीं पहन रहे हैं। तो मैंने कुछ नहीं किया दोस्तों, दिन में इस DHA को लेता हूं, दोपहर के भोजन के साथ लेता हूं और व्यू टैबलेट को रात में सोने से पहले ले लिया करता था। आज हुआ इसका रिजल्ट कि मेरा चश्मा उतर गया, बिना चश्मे का आज हूँ, अच्छा लगता है। पहले लगता था कि आंखों में चश्मा बोझ के रूप में समझ में आता था, आज पूरी तरह से उससे फ्री हो गया हूँ। तो ये है DHA। अब DHA संपूर्ण आहार के रूप में इसे हमें लेना चाहिए, खास करके वैसे रोगी जिनका बीपी का केस है, जिनका आंख की रोशनी का रोग है, जिनका दिमागी रोग है, ये तीन व्यक्ति को तो जरूर इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अगर इस्तेमाल करेंगे रिजल्ट आपके पास आएगा और तीन से चार महीना भी नहीं लगेगा। हो सकता है कि जिनका अर्लियर होगा चश्मा तीन से चार महीना में उतर कवर हो जाए, भूलने की बीमारी जो थी वो भी खत्म हो जाए। तो प्रॉपरली नब्बे दिन तो नाइन्टी डेज का कोई भी प्रोडक्ट आप सप्लीमेंट के रूप में आप इस्तेमाल शुरू किए हैं तो उसको विश्वास के साथ यूज करें। ऐसा लोगों को कभी बताने का प्रयास न करें ये दवा है, ये फूड सप्लीमेंट है। ये फूड सप्लीमेंट जो होता है दोस्तों, यहाँ मैं ये कहना चाहूंगा कि ये लंबे टाइम तक लेने की जरूरत होती है। दवा जो होता है, अगर कुछ लोग आपको मिले, बीपी वाले मिले, शुगर वाले मिले, या जो चश्मा चढ़ा करके बैठे हैं दवा खा रहे हैं वो लोग मिले, या दिमाग से रोग रोगी है उनको मिले, दवा कह करके किसी को नहीं देना है। ये कह के देना है कि ये सप्लीमेंट जो आपके शरीर की जो नष्ट है, पोषक तत्व जो नष्ट है, उसकी भरपाई हमारा ये जो है प्रोडक्ट करता है। जब उसकी भरपाई होती है आप, आप रोग मुक्त होना शुरू हो जाते हैं। और सेवन एसेंशियल पोषक तत्व पे हम लोग को ध्यान देने की जरूरत है। मैंने एक मोमेंट देखा कि सेवन पोषक तत्व पिछले वाले ट्रेनिंग में भी मैंने बताया था कि ये सेवन पोषक तत्व हमारा है क्या, जो इसेंशियल है, जो कि DHA को इसेंशियल हम लोग नहीं मानते हैं भी अगर, तो सेवन पोषक तत्व जो आपका है इसे इसेंशियल समझा जाए, माना जाए। जिसमें सबसे पहला आपका आता है पानी, वाटर। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूं कि वाटर लेवल ही नहीं उनका है, पानी की कमी से बहुत सारा रोग उनके शरीर में भरा पड़ा हुआ है। दूसरा आपका फैट होता है, तीसरा कार्बोहाइड्रेट होता है। अब ये तीनों जो है वाटर, फैट और कार्बोहाइड्रेट, ये तीनों मान के चलिए अमूमन हमारे इंडियन कल्चर में जो भोजन करते हैं ये फ्री में मिल जाना है, इसके लिए ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ लोग ध्यान नहीं देते हैं, पानी कम पीते हैं, बहुत सारा रोग शरीर में डेवलप कर लेते हैं। हमें जरूरत है, होना चाहिए कि बाकी जो चार पोषक तत्व है, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल और।
एक बार अनम्यूट कर लीजिएगा, अनम्यूट कर लीजिए संजय सर, अनम्यूट कर लीजिएगा, संजय अनम्यूट कर लीजिएगा।
जी सर।
अनम्यूट हो गया, ठीक।
तो ये चार पोषक तत्व पे हमें ध्यान देने की जरूरत होनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग जो हैं, आप बताइए, पानी फ्री मिलता है फिर भी लोग नहीं पीते हैं। आश्चर्य होता है, लोग उसके वजह से कई सारा रोग, गैस्ट्रिक हो गया, अल्सर तक, लोग पता ही नहीं है कि अल्सर तक का जो रोग है, कब्ज का जो रोग है, गैस्ट्रिक का जो रोग है, ये सारा रोग हमारे पानी की कमी से होना है दोस्तों। मेरे पास लोग आते हैं, पेशेंट के रूप में ही आते हैं मेरे पास लोग। मैंने देखा है अमूमन कि जब उनको मॉर्निंग में, और लोगों को सलाह भी देता हूँ, यहाँ भी बैठे हुए लोग हैं, फ्री का सलाह है, इसे समझ करके लोग इस्तेमाल करें कि मॉर्निंग में आप जागे, मॉर्निंग में कोशिश करें कि सुसुम पानी जो है आपका दो से चार गिलास जरूर सेवन हर कोई करे, हर कोई, फ्री का है ये। बहुत सारे लोग में इसके वजह से पोषण की जबरदस्त कमी है, वाटर लेवल नहीं है, और इतना जबरदस्त ये आपका रामबाण इलाज है ये कि ये आपको है कि रोग मुक्त रखने में बहुत कारगर है, कोई दवा की जरूरत नहीं है। हाँ, एक संभव हो तो तुलसी ड्रॉप के साथ अगर लें तो और सारा रोग आपका ठीक हो सके। तो ये पोषण के लिए वाटर जो है आपका न्यूट्रिएंट्स के रूप में आपका काम करता है, तो इसका जरूर उपयोग करें। और ये सेवन पोषक तत्व जो है, इसी के डिफिशियंसी या घटने से या बढ़ने से ही सारा रोग होना है। परिवार को भी निरोगी रखने का प्रयास करूंगा, परिवार को रखूंगा तो रिलेटिव्स को भी बताने का प्रयास करूंगा, रिलेटिव्स को बताऊंगा, समाज को बताने का प्रयास करूंगा। इसी तरह से कारवां चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा और हमारा देश रोग मुक्त हो सकता है। प्रयास करने में क्या जाता है दोस्तों, अगर मैं निरोगी रहूंगा और लोगों को निरोग रखूं तो इसका प्रयास किया जाए। समय चूंकि सीमित है दोस्तों, बहुत बातें हो सकती है, अगली मीटिंग में मैं करूंगा जब भी जरूरत होगी। जो मैं जानता हूं, जानता था, आज मैं आपको बताने का प्रयास किया। अगर कहीं कोई गलती हुआ होगा तो जो जानकार होंगे इससे अधिक मुझे फोन करके बता देंगे, सर यहाँ गलती हुआ है, मैं इसे सुधारने का प्रयास करूंगा। Thanks
इसको लेने का तरीका एक बार बता दिया जाए संजय सर। DHA को।
thank you sir, Rana sir. इसे दोस्तों हाँ लेने का तरीका छूट गया था।
कि इसे जब भी लें, सबसे पहला इस प्रोडक्ट को लेने का तरीका में इसे याद रखना होगा दोस्तों कि अगर इस्तेमाल इसका आप शुरू कर रहे हैं, लेना शुरू किए हैं, तो टाइमिंग फैक्टर इसमें जबरदस्त काम करता है। टाइमिंग फैक्टर मीन्स अगर दिन में आप ले रहे हैं भोजन के साथ, इसको लेना भी है तो भोजन के साथ लेना है, ये नहीं कि भोजन लेने से पहले और भोजन लेने के बाद। अगर चार रोटी खाना है आपको तो दो रोटी खा लें, बीच में एक टैबलेट DHA का ले लें, उसके बाद दो दो रोटी और खा लें। भोजन के बीच में आप लेंगे तो ये जबरदस्त काम करता है। और इसे सीमित समय पे लें, मतलब सही समय पे। अगर दिन में बारह बजे एक बजे के बीच में अगर ले रहे हैं तो अगले दिन उसी टाइम में लेना है। रात में अगर ले रहे हैं खाना के साथ तो रात में भी उसी समय पे लेना है इसको। मैं टाइमिंग का ख्याल इसके इसे रखना है, अब भोजन के साथ लेना है और एक ही टैबलेट लेना है किसी को भी, जो भी आपका पैंतालीस साल से ऊपर वाले लोग ले रहे हैं उनको, क्योंकि ये रोग तो आना है पैंतालीस साल के बाद ही जनरली देखा गया है, या फिर जो माँ के गर्भ में बच्चा था उसका ब्रेन का डेवलपमेंट नहीं हो पाया है या शरीर का डेवलपमेंट नहीं हो पाया है, तो उस बच्चे को जरूरत पड़ेगा DHA Twist के रूप में जो आपको बताया मैंने, उसकी जरूरत पड़ेगी। छह महीना से लेकर के आपका जो है <clears throat> दो साल तक, छह महीना से लेकर के दो साल तक ये आपका है जी कि पचास एम जी की ही जरूरत उसको पड़ती है, तो एक टैबलेट चलेगा। चूंकि जो DHA Twist है ये आपका पचास एम जी का ही बना हुआ है और <clears throat> दो साल से लेकर के छह साल तक होगा तो उसको सौ एम जी की जरूरत पड़ेगी, तो उसमें उस बच्चे को सुबह शाम देना होगा दो टैबलेट Twist के रूप में। और छह साल से लेकर के बारह साल के बीच तक अगर वो बच्चा ले रहा है तो ये डेढ़ सौ एम जी चाहिए, यानी तीन टैबलेट उसको चाहिए। और बारह साल के बाद आपका है जो फिर शुरू हो जाएगा वो DHA two hundred, आपका एक टैबलेट ले सकते हैं। इस प्रकार से लेना है सर। Thanks Rana sir आपको याद करवाने के लिए।
Thank you sir, thank you very much. आपने बहुत शानदार जानकारी दी सर। आज जो uh, दो प्रोडक्ट्स के बारे में आपने चर्चा किया, Nutricharge DHA 200 and Twist, बहुत ही वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स है। और ये हम सब की महती जिम्मेदारी है कि अपने ग्रुप में भी इसको हम प्रमोट करें और खास करके अपने लेवल से जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम इसको प्रमोट करें, क्योंकि ये जो गायनोकोलॉजिस्ट लोग हैं इनको इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस नहीं है। छपरा के एक बहुत ही मशहूर गायनोकोलॉजिस्ट हैं, नवनीत सर के घर के बगल में हॉस्पिटल है वो, और आज से दस दिन पहले की बात है, वहाँ पे एक मेरी बहू गई हुई थी तो वो वहाँ पे चूंकि मैं गया हुआ था तो लेकर के गया हुआ था Nutricharge DHA and protein powder जो था अपना केसर पिस्ता और वुमेन, तो मैंने कहा कि दे देते हैं इसको, जा करके वो दिखाएगी। तो वो गाइनो बोल रही है कि नहीं, इसको ना जरूरत नहीं है, अभी तीन महीना के बाद से इस सब चीज के बारे में आप लोग सोचिएगा। तो ऐसे हालत ऐसी हालात है कि गायनिकोलॉजिस्ट भी जो है तो उसको भी इस चीज के बारे में अवेयरनेस नहीं है, जबकि DHA कितना महत्वपूर्ण है। गर्भ धारण करने के साथ ही इस चीज को स्टार्ट कर देना है, और यदि कोई प्लान कर रहे हैं बच्चे के लिए तो उनको उसको पहले ही से एक दो महीना पहले से स्टार्ट करने की जरूरत है।
जी।
ये चीज हमें हमें जानकारी होनी चाहिए। जब तक ये हमें जानकारी नहीं रहेगी तब तक हम कैसे इस चीज के बारे में इस चीज को लोगों को बता सकते हैं। तो आज संजय सर ने काफी विस्तार से बताए हैं, और वैसे तो हम लोग ट्रेनिंग सुनते हैं, देखते हैं, यूट्यूब पर भी बहुत सारे हमारे Nutricharge के ट्रेनर की वीडियोज है, लेकिन एक लीडर से सुनना, लीडर जब बात करता है ना तो फीडबैक के साथ बात करता है, अपनी <clears throat> पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ बात करता है। बिना स्लाइड के सर इतने सारे बातों को रख गए, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो आप सभी साथी निश्चित रूप से नोट्स बनाए होंगे, और नोट्स नहीं बनाए हैं तो नोट्स बनाया कीजिए, और आपकी भी बारी आने वाली है, सबकी बारी आने वाली है। तो अब ज़्यादा समय हम नहीं लेंगे क्योंकि आज सात पच्चीस में हम लोग इस सेशन को हर हाल में कंक्लूड करेंगे। गुरुदेव का आज हम लोगों के साथ काउंसलिंग है साढ़े सात बजे से, तो उसके लिए भी हम लोग माइंडसेट बनाए हुए हैं। और कुछ इन्फॉर्मेशन देते हुए आप सभी साथियों का आज व्यू हम नहीं ले पा रहे हैं समय की कमी के कारण, तो आ, कुछ इन्फॉर्मेशन जैसे कि आ, अपने पास जो है सो एडवांस न्यूट्रिशन काउंसलर का कोर्स आया हुआ है, उसमें हमें जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करके हमें <clears throat> एनरोल कर लेना है और उस कोर्स को लेना है, क्योंकि इस महीने है वो कोर्स अभी तक, तो यह काम करें। इसके अलावा हमें जो मिला हुआ है भीलवाड़ा टूर, भीलवाड़ा टूर के लिए एक जो सर के लोगों से उधर से ऊपर से जो आया है कि अगर किन्हीं साथी किसी कारणवश जनवरी में पांच ज्वाइनिंग्स की टारगेट पूरा नहीं कर पाए हैं, एक ही कराए हैं या नहीं भी कराए हैं, तो इस महीने में उसको कवर कर सकते हैं। यानी कि अगर किसी साथी की दो ज्वाइनिंग हुई है तो इस महीने में तीन ज्वाइनिंग और, और कुल मिलाकर के आठ ज्वाइनिंग करा लेते हैं, दस ज्वाइनिंग का टारगेट उनका फुलफिल हो जाता है। फिर मार्च में देखा जाएगा, मार्च में उनको पांच करने होंगे। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। दूसरा, हमें जो साथी पाँच हजार बिजनेस वॉल्यूम लास्ट मंथ में नहीं कर पाए थे, तो वो इस महीने में दस तारीख तक पाँच हज़ार बिजनेस वॉल्यूम कर लें और बाकी का जो पाँच हज़ार बिजनेस वॉल्यूम है वो दस तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख के बीच में कर लें। तो इससे भी उनकी क्वालिफिकेशन पूरा हो जाती है दस हज़ार बिजनेस वॉल्यूम से। तो इस पे हमें काम करने की जरूरत है। यह शानदार ऑफर है जो कि हम लोगों को मिला हुआ है अपने तरफ से। और ये हो गया। प्लस जो संडे का सेशन रहता है इस हम लोगों का सुबह सवेरे की पाठशाला में, उसमें टाइमिंग भले ही शाम का हो रहा है, शाम को जैसे सात बजे मिला हुआ था हमारे मंडल जी का, उसी तरीके के बड़े लीडर्स आएंगे, तो उसके लिए भी हमें प्रिपरेशन करना है।
RCM the Dream World, transforming lives, transforming India, where dreams come true. Come join with us.